हेलो वेलकम, मैं हूं अरुण कुमार यादव और आपको पता होगा कि एनसीईआरटी के सभी चैप्टर्स हम इस चैनल पे कवर कर चुके हैं। मतलब कि मैंने सारे चैप्टर्स अपलोड कर दिए हैं एक्सरसाइज और कॉन्सेप्ट के साथ। तो यहाँ पर मैं आज से शुरू कर रहा हूँ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की कुछ सीरीज। ये जो सीरीज है एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की, ये आपके एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए होगी। तो यहाँ पे हम चैप्टर वाइज कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करेंगे और हर एक चैप्टर के चार या पांच पार्ट आएंगे अलग अलग। तो यहाँ पर जो ये वीडियो है ये पहला पार्ट है, यानी पार्ट वन है क्लास टेंथ के chapter 1 का। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने दो क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं RD Sharma से। पहला क्वेश्चन देखते हैं, उसके बाद दूसरा देखेंगे। देखो जो ये पहला क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है prove that if x and y are odd positive integers then x square plus y square is even but not divisible by four. मतलब कि हमें ये प्रूव करना है कि अगर x और y ये दोनों के दोनों ऑड पॉजिटिव इंटीजर्स हैं तो x square plus y square की वैल्यू जो भी आएगी वो इवन तो होगी, लेकिन वो चार से डिवाइड नहीं होगी। ठीक है, तो यहां पर इसको करेंगे कैसे? सबसे पहले हम लिखेंगे any odd number, any odd number can be expressed, can be expressed, can be expressed as two q plus one. अब देखो मैंने यहाँ पे ऑड क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे x और y जो है वो ऑड है। ठीक है, इसलिए हम ऑड की बात कर रहे हैं। ऑड नंबर को हम टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि कोई भी ऑड नंबर होगा तो उसको आप टू इंटू में समथिंग प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हो। जैसे कि यहां पर मान लो आपके पास एक ऑड नंबर है सेवन, ठीक है, तो इसको आप लिख सकते हो टू इंटू में थ्री प्लस में वन। ठीक है, यहाँ पर देखो टू इंटू में क्यू है, यहाँ पे टू इंटू में थ्री है, मतलब टू इंटू समथिंग होना चाहिए प्लस में वन। आप इसको सोल्व करो, देखो टू थ्री जा सिक्स प्लस वन सेवन। इसी तरह से मान लो अगर आपके पास नाइन है तो इसको आप लिख सकते हो टू इंटू में फोर प्लस में वन। कहने का मतलब है कोई भी ऑड नंबर होगा तो उसको टू इंटू में समथिंग प्लस वन की फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर x और y दोनों क्या है, दोनों ऑड है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो x होगा वो बराबर होगा टू इंटू में समथिंग प्लस वन के। अब वो समथिंग क्या है मुझे नहीं पता, तो मैं m लिख देता हूँ, यानी कि टू का टेबल m बार पढ़ा प्लस में कितना वन। ठीक है, क्योंकि x क्या है, x ऑड पॉजिटिव इंटीजर है। एंड इसी तरह से y भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर है, तो इसको भी हम टू इंटू में समथिंग प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे हमने अभी सेवन को लिखा था और नाइन को लिखा था, वैसे y भी ऑड है, तो इसको मैंने लिखा टू इंटू में n प्लस में वन, यानी कि टू का पहाड़ा n बार पढ़ने पर अगर उसमें एक जोड़ा जाए तो y के बराबर हो जाएगा। ठीक है, ऐसा कुछ हमने मान लिया क्योंकि ऑड थे।
तो यहाँ से जो सीखने वाली बात अभी तक आपको मिली, जो याद रखनी है वो याद रखना कि कोई भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर आप टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हो। अब यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन है इसमें क्या है, x square plus Y square की बात की गई है, इसी को हमें इवन प्रूव करना है, लेकिन चार से डिवाइड नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास x है तो एक्स स्क्वायर चाहिए, तो यहाँ पे दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, ठीक है। तो ये एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, टू एम प्लस में वन का होल स्क्वायर, ठीक है। इधर भी स्क्वायर कर दिया, इधर भी। इसी तरह से प्लस में वाई स्क्वायर था, मतलब वाई स्क्वायर की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, तो इसमें दोनों तरफ स्क्वायर कर दो, तो वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू एन प्लस में वन और इसका स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अभी तक। अब आप क्या करो, इन दोनों को ऐड कर दो, ठीक है। मान लो ये इक्वेशन वन है और ये इक्वेशन टू है, ठीक है। वन और टू को ऐड कर दो, इक्वेशन वन में इक्वेशन टू जोड़ दो, तो इक्वेशन वन में टू जोड़ोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में एक्स स्क्वायर है वन के और टू के लेफ्ट में क्या है वाई स्क्वायर, यानी x square plus y square हो गया। तो राइट साइड भी आपस में जुड़ जाएंगी। इसका आर एच एस क्या है, टू एम प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस में इसका आर एच एस क्या है, टू एन प्लस में वन का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि बस मैंने क्या किया है, इन दोनों को ऐड किया है, ठीक है। X square plus y square ये रहा, ये प्लस में ये ये रहा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ठीक है, ये चीज तो आपको चाहिए चाहिए, इसको सॉल्व कर लो। यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी, ठीक है। यानी कि ए यहाँ पे क्या काम कर रहा है, टू एम, ठीक है, ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर प्लस टू ए का मतलब टू एम और बी का मतलब वन हो गया। इसी तरह से इस ब्रैकेट को खोलोगे, यहाँ पर ए का काम कौन कर रहा है, टू एन, यानी कि पहले इसका स्क्वायर प्लस में वन का स्क्वायर प्लस में टू ए की जगह क्या है यहाँ पर टू एन और बी की जगह क्या है वन, ठीक। अब आगे आ जाओ, टू का स्क्वायर फोर एम स्क्वायर हो गया ये, वन का स्क्वायर वन हुआ प्लस टू टू जा फोर, ठीक है, टू टू जा फोर और साथ में क्या है एम है, यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर एन स्क्वायर, ये हो गया वन का स्क्वायर वन, टू टू जा फोर इंटू वन फोर और साथ में है एन, ठीक है। अब आप देखो क्या करो, यहाँ पर ये देखो, ये जो वन है और ये जो वन है, ये वन और वन कितना हो गया टू, इस टू को अलग लिख दो। बाकी यहाँ पर भी फोर है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, इन सब में से आप फोर कॉमन ले लो, ठीक है। जो जिसके साथ साथ फोर है उन सब में से फोर कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, देखो यहाँ से फोर कॉमन लिया, एम स्क्वायर बच गया, ठीक है। इसका काम तो हो चुका है, इधर इसको भूल जाओ अभी। यहाँ से आपने फोर कॉमन लिया, यहाँ पे क्या बचा, एम बचा, यहाँ से आपने फोर बाहर लिया, क्या बचा? एन स्क्वायर बचा। यहाँ से आपने फोर कॉमन लिया, क्या बचा? एन बचा। ठीक है, अब जो ब्रैकेट के अंदर है इसको क्यू मान लो थोड़ी देर के लिए, ठीक है। और इधर क्या चल रहा है? इधर चल रहा है x square plus y square. जो भी ब्रैकेट के अंदर है इसको क्या बोल दिया मैंने? क्यू बोल दिया, ठीक है। यानी कि ये जो चीज़ है ये सारी, इसको क्यू बोल दिया। आप साइड में लिख लेना, this equal to Q माना है हमने, प्लस में टू, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ लिख सकते हो वेयर, वेयर जो क्यू है वो किसकी जगह लिखा मैंने? एम स्क्वायर प्लस में एन स्क्वायर, ठीक है, एन स्क्वायर या फिर पहले जैसे लिखा वैसे लिख देता हूँ, M square plus M plus में एन स्क्वायर प्लस में एन, ठीक है। ये क्यू इतने की जगह क्यू रखा हमने। तो अब जरा आप इसको ध्यान से देखो, इसको अगर हम ध्यान से देखो तो हमें क्या पता लगता है कि भाई यहाँ से तो चार कॉमन मिलेगा लेकिन यहाँ से चार कॉमन नहीं मिल पा रहा है, इसका मतलब ये चार से डिवाइड नहीं है। तो हम बोलेंगे so x square plus y square is not divisible by four. जिसको समझ में नहीं आया फिर से समझाता हूँ। इसका मतलब आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जो भी ये नंबर बनेगा x square plus y square, चार का पहाड़ा उसमें क्यू बार जाएगा लेकिन फिर दो रिमाइंडर बच जाएगा, ठीक है ना। यही तो होता है बी क्यू प्लस आर वाली फॉर्म, आर का मतलब रिमाइंडर है ये, ठीक है। तो यानी कि जब रिमाइंडर दो बच रहा है तो चार से डिवाइड थोड़ी होगा, रिमाइंडर जीरो बचता तब होता ना चार से डिवाइड। आप ऐसे भी समझ सकते हो, या फिर अगर सब में से चार कॉमन आ जाए तो चार से डिवाइड होगा, यहाँ से तो आएगा यहाँ से नहीं आएगा, ऐसे भी आप समझ सकते हो। लेकिन but but it is it is divisible by two, ठीक है, ये टू से डिवाइड हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहाँ देखो, यहाँ से भी आप टू कॉमन ले सकते हो, यहाँ से भी टू कॉमन ले सकते हो, ठीक है। So x square plus y square is even, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखो, यहाँ से भी आप टू ले सकते थे, यहाँ से भी आप टू कॉमन ले सकते थे, तो टू तो कॉमन आ जाएगा, मतलब ये इवन तो है, लेकिन यहाँ से चार कॉमन आ रहा है, यहाँ से नहीं आ पा रहा है, तो मतलब चार से डिवाइड नहीं होगा। तो दोनों को मिला के हम क्या बोल सकते हैं, ये इवन तो है, ठीक है ना, ये इवन तो है, लेकिन नॉट डिविजिबल बाई फोर है, ठीक है। तो उम्मीद आपको ये पहला क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब दूसरे की बात करते हैं। अब देखो जो क्वेश्चन नंबर टू है ये भी मैंने RD Sharma से ही सेलेक्ट किया है। इसमें बोला गया prove that n square minus n is divisible by two for every positive integer n. मतलब कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर एन अगर हम ले लें तो एन स्क्वायर माइनस एन की जो वैल्यू आएगी वो हमेशा दो से डिविजिबल होगी, ये हमें प्रूव करना है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे प्रूव करेंगे, देखो यहाँ पे मैंने लिखा एनी पॉजिटिव, ठीक है, any positive integer can be expressed, any positive integer can be expressed as टू एम और टू एम प्लस वन, ठीक है। ये मैंने क्यों लिखा, देखो सिंपली समझो, आपके पास कोई भी पॉजिटिव इंटीजर होगा, ठीक है, यहाँ पे समझाता हूँ। आपके पास कोई भी पॉजिटिव इंटीजर होगा वो या तो इवन होगा या फिर वो ऑड होगा, ठीक है। पॉजिटिव इंटीजर या तो इवन होगा या ऑड होगा। अगर वो इवन है तो वो डायरेक्ट टू के टेबल में आएगा, यानी कि टू इंटू समथिंग आप लिख सकते हो। और अगर वो ऑड है तो टू का टेबल जाने के बाद एक रिमाइंडर बचेगा, ठीक है, यानी कि टू एम प्लस वन की फॉर्म में लिख सकते हो। ये तो हमने पिछली बार भी देखा। इवन वाला अगर किसी को समझ में नहीं आया तो एग्जाम्पल से समझा देता हूँ। अगर मान लो आपके पास एक इवन नंबर है एट, तो उसको आप टू इंटू फोर लिख सकते हो। अगर आपके पास है टेन तो टू इंटू फाइव लिख सकते हो। मतलब अगर आपके पास पॉजिटिव इंटीजर इवन है तो उसको इस फॉर्म में लिख सकते हो, ऑड है तो इस फॉर्म में लिख सकते हो। दो केस बन रहे हैं, ठीक है ना। तो केस वन की बात करते हैं। केस वन यानी कि जो हमारा पॉजिटिव इंटीजर है जिसको हम एन बोल रहे हैं अपने क्वेश्चन में, ठीक है, वो अगर इवन है तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, टू इंटू में समथिंग, यानी कि टू इंटू में एम। अब जरा देखते हैं कि इसकी क्या वैल्यू आती है, ठीक है। एन स्क्वायर माइनस एन को हमें दो से डिविजिबल दिखाना था। एन की वैल्यू है टू एम, तो एन की जगह टू एम लिखा, एन का स्क्वायर था स्क्वायर लगा दिया, फिर एन है इसकी जगह फिर से टू एम लिखोगे तो कितना हो जाएगा देखो, यहाँ से टू का स्क्वायर कितना फोर और एम स्क्वायर माइनस में टू एम, तो यहाँ से क्या हो गया, यहाँ से टू कॉमन आ जाएगा, एम भी कॉमन आ रहा है लेकिन हम एम कॉमन नहीं लेंगे, हमारा मकसद क्या है टू से डिविजिबल दिखाना, ठीक है। तो टू बाहर आ गया काफ़ी है। तो यहाँ पर क्या बचा देखो, टू टू जा four m square minus two बाहर ले लिया, एम बच गया। तो इसको आप लिख सकते हो टू, अंदर में जो भी बचा इसको आप क्यू मान लो, ठीक है। आप यहाँ पर लिख सकते हो वेयर, वेयर जो क्यू है वो आपने किसकी जगह पुट किया, two m square minus m की जगह पे। तो आप देख सकते हो हमने शुरुआत कहाँ से करी, एन स्क्वायर माइनस एन से। इसको हमने किसके इक्वल दिखाया, टू इंटू में समथिंग, मतलब टू का टेबल क्यू बार पढ़ने पे ये चीज़ आती है, यही तो मतलब हुआ। जब ये टू का टेबल यानी कि टू इंटू में समथिंग लिखने पे आ रहा है तो मतलब ये टू से डिविजिबल होगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ n square minus n is divisible by two, ठीक है। पहला केस हो गया, ठीक है। केस टू की बात करते हैं। Case two, case two, case two में एन का मान क्या है, एन की वैल्यू क्या है, टू एम प्लस वन, ठीक है ना, यानी कि ऑड है जब वो, यानी कि जब इसकी value two m plus one है तब देखते हैं एन स्क्वायर माइनस एन की वैल्यू क्या आएगी। चाहे आप यहाँ नीचे लिखो या इधर लिख लो, इधर जगह है, ठीक है। एन स्क्वायर, एन की वैल्यू अभी क्या है, टू एम प्लस वन, इसका स्क्वायर, फिर माइनस में एन है, माइनस में एन, एन की वैल्यू क्या है टू एम प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ से ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, यानी कि हो जाएगा ए का स्क्वायर नहीं टू एम का स्क्वायर, फिर प्लस में वन का स्क्वायर, फिर प्लस में टू ए बी यानी कि टू इंटू में टू एम इंटू में वन, और ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई करोगे माइनस का टू एम हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से वन का स्क्वायर वन ही होता है और ये माइनस वन कट गया। यहाँ पर क्या बचा देखो टू का स्क्वायर फोर और ये m square plus two two जा फोर वन जा फोर और ये एम, फिर माइनस में क्या है टू एम। तो यहाँ से कितना हो जाएगा four m square, four m में से टू एम गया कितने एम बचेंगे टू एम बचेंगे। फिर से यहाँ से आप टू कॉमन ले सकते हो और इधर क्या चल रहा है, इधर चल रहा है एन स्क्वायर माइनस एन। यहाँ से आप टू कॉमन लो, हालांकि फिर से एम भी कॉमन आ रहा है लेकिन हम वो लेंगे नहीं, ठीक है, ले भी सकते हो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से टू कॉमन लिया, टू टू जा फोर एम स्क्वायर प्लस में टू बाहर है तो बचा एम, फिर से अंदर जो भी इसको क्यू मान लो, ठीक है, टू इंटू में क्यू। इस बार लिखो आप where q is equal to, इस बार क्यू क्या है हमारा, ये अंदर वाली जो भी चीज़ है, यानी कि टू एम स्क्वायर प्लस में एम जो है वो क्यू के बराबर मानना है, एन स्क्वायर माइनस एन। फिर से आप एन स्क्वायर माइनस एन को टू इंटू में समथिंग लिख पा रहे हो, इसका मतलब क्या है n square minus n is divisible by two. तो मतलब एन चाहे ऑड हो या इवन हो, वो हमेशा एन स्क्वायर माइनस एन की जो भी वैल्यू दे रहा है वो टू से डिविजिबल है, ठीक है, यही हमें प्रूव करना था।